आपका स्वागत है आज कल होली का सीजन चल रहा है और घर में पकवान मिठाईयां पापड आदी सब कुछ बन रहा है तो मैंने सोचा आज आपको एक रेसिपी मैं ब्रेट के गुलाब जामून की बताती हूं वैसे तो महदे के गुलाब जामून बनती है लेकिन मैं इंस्टेंट ब्रेट के गुलाब जामून बनाना बताते हैं जो हम 10 से 15 मिट में अराम से तयार कर सकते हैं और यह बहुत सॉफ्ट बंते हैं तो चलिए बता देती हूं इसके लिए क्या क्या इंग्रिदिन्स की जड़ देशी घी में हम गुलाब जामून को तलेंगे आप चाहे तो रिफाइन ओल का वी इस्तेमाल कर सकते हैं इलाइची पाउडर चाहिए हमें थोड़ा सा केसर चाहिए दूद्ध चाश्णी बनाने के लिए पानी और शक्कर चाहिए सबसे पहले हम चाश्णी बनाते हैं तब ही हम नाप करके पानी डालेंगे बराबर का पानी डालेंगे हम चाश्णी में और जब तक हमाया चीनी घुलनी जाती है तब तक हम लगातार चाश्णी को चलाते रहेंगे ताकि नीचे चाश्णी चिपकेना कुए हमाई चीनी ने तक हमें लगता इसे चलाते रहना ही अब देखे हमाई छीनी ठोड़ी ठोड़ी फिगलने लगी है This Hम इं एसे हम फिल्कूल भी छोड़ेंगे नहीं और इसे लगाता चलाते रहेंगे ताकि नीचे लगी नआ ena jab अब हमारी चीनी पिगल जाएगी तब हमें इसे दीमियाज पे हलके हलके पकाएगे अब हमारी चीनी पिगल गई है अब हमें इसे दीमियाज पे पकने को छोड़ देते हैं और हम इधर गुलाब जामुन की तियारी कर लेते हैं अब हमने जो bread ली थी, इनके सारे corners काट लेते हैं. Corner काटने से, जो हमारी गुलाब जामुन होते हैं, वो soft बनते हैं, वरना वो हमारे tight बनते हैं. तो हम सारे corners काट लेंगे, और इन corners को हम बिल्कुल भी फेकेंगे नहीं, इनके हम पुहा बना सकते हैं, या आप bread crumbs बना सकते हैं, और cutlet वगरा बनाने में इसका इस्तिमाल कर सकते हैं. और इसके 4 तुकड़े कर लेंगे, इसी तरीके से हम सारे macrocheam, पीसे काट लिए निकाल देएं, और आप में इसको भी मिक्सी के जार में, ब्रेक्रम्स बनने काट, मेरे ब्रेक्रम्स बन गए, अब ब्रेक्रम्स के एक बोल में निकालने अरपक्रम से बड़क तो अब है सिस्ट gray कावणर में अधिर ऐलाइटी के वारवा दालने को इस लीट्ग में बहुत ही अच्छा लूवारा डाले अब हम इसमें तीन चम्मच के करीब मिल्क पॉडर से हमारा जो इसका टेस्ट है वह बहुत ही अच्छा आता है अगर आप चाहें तो आपके पास पुल्समेट क्रीम दूद आता हो तो आप उसका भी इस्तिमाल कर सकते है आप दूद को अबाल करके एक कप दूद को आधर कप करके उस्त इस अब्हूर म einfशाइब कर सकते हैं वह भी बहुत अच्छा लाइता है अब हम इसको अच्छी से मिला लेंगे अब हम इसमें एक चबमच के करीब देस ही डुलिया अर्द आ अब बनाएंगे थोड़व खोड़ fluor हम दूध डालते हैं मुझेशी थोड़व टूध डूध डाल कर इसका इक सब्सक्राइब मैंने 1 में सबर्गेप के कर दूध तक युझेश लिए और इसको मसल बना लिए इसका हम अच्छे से बहुती चिकना चिकना दो तियार कर दूए अब हम इसको अराम से इसका अच्छे से दो बनाने हैं किसी कर दो अब हम इसको सब्हें डाले 20 जंग तब टक अपनी चाष्नी देख लेते हैं चाष्नी हमें ना 1 तार कि ना 2 तार कि बना बहुती हल्का सा तार बनेगा तो अमाई चाष्नी पैर रह जाएगी वार पकगी भी अब हमारी चाशनी हख रीघी फूरी से फूरी सी इसमें अभी केसर डाल दूगा से स्वाथ बहुत अच्छा आता है कर दो चाहिए तो फूर का भी इसके लिए हम थोड़ा सा एक खटोरी में छाशनी को ठंडा करेंगे आज Fantastic आफिर देखेनगे किसका हलका सा तार बनेगा और हमाई छाषणी त्यार हो जाएगी गए ढऌना ढेक्ब के बहुत हलका सा तार बन जाए तोड़ी हो आ। टंडी हो जाएगी मैंने केसर में यह थढ़ता हो गया है अब हम इसे देख लेते देखी हलका से तार बन रहा है इसका मतलब हमाई चाशनी त्यार होगाई अब शन्डी कर लेंगे तब तक हम गुलाब शामून देख लेते हैं अब जो आटा था उस दस मिनिट बाद आटा देखे थोड़ा टाइट हो गया अब हम इसको मसल मसल कर बिकुल चिकना कर लेंगे तब ही हमारा जिससे हमारे गुलाब जामून बिल्कुल सॉफ्ट और बहुत ही अच्छे बनेगे अब मैं इसको यह मारा दो तयार हो गया देख अब हम उसको गुलाब जामून के अंदर भर हैं तो अलग ही हमारे अपस में मिल जाएंगे अब गुलाब जामून को आप जो भी शेप देना चाहें देखिए कितने चिकने गुलाब जामून बने देखिए अब मैं इसमें थोड़ा सा इसके बीच में जग्या करेंगे और इसमें जो ड्राइफ रूट्स हैं वह अपने भर लेंगे और फिर इसको राउंड शेप देदेंगे अंडा कार भी लोग पसंद करते हैं और इसको अलाग रखेंगे इसी तरीके से हम सारे गुलाब जामून लाना लेंगे बीच में आप थोड़ी सी कटोरी की तरह शेप बना लिजे और इसमें अपने ड्राइफ रूट्स अख लिजे और इसको राँढ शेप दे दीजे हमारे इंस्टन गुलाब जामूने बहुत जल्दी तेयार हो ज़यते हैं गए बहुत ही खाने में टेस्टी लगते हैं आप شाह है तो इसी तरीके से आप सारे गुलाब जाओं हम तयार कर लेते हैं अब हमारी रजगुले बढ़ने 8 ब्रैट में मेरे 3 रजगुले तयार हो गए हैं मैं इसको फ्राइ कर लेते हैं मैंने देशी की चडा लिया है और आप चाहे तो रिफाइन का भी इस्तिमाल कर सकते हैं और मैंने इसको एक बार तीज करके और हल्की गैस कर लिए हम इसे हल्की ही आज पर इसे दीरे दीरे तलेंगे ताकि ये अंदर तक हमारा रजगुल्ला तल जाए देखिए हमारे रजगुल्ले जो है गुलाब जामुन का कलर देखिए कितना अच्छा आया है और हमें हल्का ब्राउनी कलर गुलाब जामुन में चाहिए अब हम इसे निकाल लेते इसी तरीके से आप सारे गुलाब जामुन फ्राइ कर लेंगे इसी तरीके से हम और जितने बच्चेवे गुलाब जामून है उन्हें भी तल लेंगे और ब्राउन कलर आने तक हमेसे घलकी आज में ताकि ये अराम से अंदर तक पक जाएंगे देखें हमारा कलर कितना अच्छा है गुलाब जामून का अब हमेसे निकाल लेते हैं कि अदा कि में तल्ले से गुलाब जामून बहुत ही टेस्टी मनतै देसिगे अपना शुए होता है पढ़े में निकाल यहाद है में चाशनी में गुलाब जामुन एक से सवा गंटा हम रख देंगे ताकि जो गुलाब जामुन है वो चाशनी अच्छी तरीके से अंदर गुलाब जामुन के पैपस्त हो जाए और अंदर तक गुलाब जामुन बहुत ही मिठे मिठे हो जाए देखिए मैंने साई रस गुले डाल दिया है आप हम इसे एक से सव गंटे छोड़ देंगे लीजे तैयार है हमारे ब्रेट के गुलाब जामुन और देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं और यह बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बने अब मैं इसमें थोड़ा सा उपर से ड्राइफ फ्रूट्स स्प्रिंकल करने अगर आपको में रेस्पी पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करिए शेयर करिए और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जिरू कीजेगा और यह बड़िया बड़िया गुलाब जामुन ब्रेट के आप होली पे बनाएगा और आपने सारे परिवार और सारे मिलने वालों को त्युक्त धागा थेगा थे नहीं आपी ओली